दोस्तों आज जो हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं वो इंटरनेट पर कई दिनों से है स्टोरी इतने इमोशन से भरी है आप भावुक हो जाएंगे इसलिए आप स्टोरी में अंतक जरूर बने रहें और इसी तरह की इंटरस्टिंग स्टोरीज के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों एक वार एक छोटे से गाउ में घरीब लड़का रहता था जिसका नाम कांटो था वो सड़कों पर इधर उधर भटकता रहता और उसे जो भी काम मिलता उसे करने लग जाता क्योंकि उसे अपनी स्कूली शिक्षा घर का किराया चुकाने और रोजी रोटी के लिए पैसे कमाने थे उसकी जिन्दगी कुछ इसी तरह से चल रही थी एक दिन काम करके थका हारा कांटो एक बेकरी के पास बैठ गया जहां उसने कई स्वादिश्ट डिशिस देखी जो की बेकर्स बेकरी में बेच रहे थे उन बेकर्स ने कांटो को एक बर्गर का टुकडा दिया जो उसे काफी पसंद आया वो कुछ और बर्गर खरीदना चाहता था लेकिन इससे पहले कि वो आगे बढ़ता वो वही रोक गया जब उसने देखा कि उसकी जेब में केवल एक ही सिक्का है उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो एक छोटा सा ब्रेट का टुकडा भी खरीद सके फिर उसने खाने के लिए भीक मांगी लेकिन उसे कुछ नहीं दिया गया आखिरकार उसने बिना कुछ खाए ही जाने का फैसला किया लेकिन उसकी भूक ने उसे तड़पा दिया जिसके चलते वो अगले ही मकान में भीक मांगने चला गया थोड़े समय बाद उसने गेट खट खटाया लेकिन जैसे ही गेट खुला तो कांटो वो नहीं मांग सका जो उसे चाहिए था क्योंकि जिसमें दर्वाजा खुला वो एक प्यारी सी यंग लड़की थी जिसे देखकर वो घबरा गया और उसने घबराहट में केवल एक पानी का ग्लास मांगा पानी पीने के बाद थोड़ी ही देर में कांटो ने हिचकिचाते हुए थोड़ा खाना भी मांगा उस लड़की को ये सब सुनकर आश्चर रहुआ कि लड़का बहुत लंबे समय से भूका है वो लड़की कांटो के लिए दूद और बर्गर लेकर आई कांटो थोड़ा शर्मंदा तो हुआ लेकिन उसने बर्गर खाया और दूद भी भी लिया इस सब के बाद कांटो ने उस लड़की से पूछा कि आप इसके लिए कितने पैसे लेंगी मैं जल्दी ही आपको लोटा दूँगा तब उस लड़की ने मुस्कराते हुए कहा मेरी माँ ने मुझे किसी गरीब की मदद करने के बाद पैसे ना मांगने की सीखती है आगे बढ़ने और अपने लक्षे को हासिल करने के लिए प्रेटित हुआ कांटो ने अपनी पढ़ाही खत्म करने और एक सफल व्यक्ति बनने का सपना देखा ताकि वो अपनी माँ और अन्ने सभी जरूरतमंद लोगों की मदद कर सके धीरे धीरे समय बीटता गया कई साल गुजर गए वो प्यारी सी यंग लड़की अब काफी बड़ी हो चुकी थी लेकिन बड़ी होने के साथ साथ वो गंभीरी रूप से बीमार भी हो गई डॉक्टर्स भी इस बीमारी को देखकर उलज़न में थे इससे पहले उन्होंने कभी इस तरह की बीमारी नहीं देखी थी इसलिए वो डॉक्टर्स उस लड़की की मदद करने में सक्षम नहीं थे तब उस महिला को एक बड़े शहर में भेज दिया गया जहां बड़े बड़े और स्पेचलिस्ट डॉक्टर्स ने उस लड़की को देखा लेकिन फिर भी किसी को ये बीमारी समझ में नहीं आई ये वो डॉक्टर कांटो इस बीमारी का कारण समझने वाले पहले विशेशक गये थे और जब कांटो ने पेशेंट के गाउं का नाम देखा तो उसकी जिग्यासा और बढ़ गई और डॉक्टर कांटो ने उस पेशेंट को देखने का फैसला किया रास्ते में कांटो इसी के बारे में सोच रहा था अलांकि कांटो अभी भी नहीं जानता था कि वो लड़की कौन है लेकिन जैसे ही कांटो ने उस महिला पेशन को देखा तो वो हैरान रह गया उसने देखा कि वो महिला और कोई नहीं बलकि वही लड़की है जिसने उसे भूगे होने पर खाना खिलाया था हलांकि अब वो इतनी हुआ नहीं थी लेकिन अब भी वो काफी सुंदर देख रही थी अन्ने सभी डॉक्टर्स भी कमरे में आ गए और उन्होंने कहा कि हमने हर संभव कोशिश करके देख ली है लेकिन हम इस महिला को ठीक नहीं कर पाए एक राद जब कांटो अपने घर पर था तो उसे अस्पताल से एक फोन आया कि उस महिला का बुरा हाल हो गया है और वो बहुत मुश्किलों में है डॉक्टर उसे बचाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन वो खत्रे में थी किसी भी समय वो महिला मर सकती थी तब डॉक्टर कांटो चिंतित हो गया वो इस महिला को मरने नहीं दे सकता था चाहे इसके लिए उसे कुछ भी करना पड़े अगले ही दिन कांटो ने उस महिला की जांच की उसकी बॉडी कई मशीन से जुड़ी हुई थी उसका शरीर भी पीला पड़ रहा था और हाट तेजी से धड़क रहा था ऐसे ही एक सबताह गुजर गया पर लड़की की स्थिती में कोई सुधार नहीं आया बाकि सभी डॉक्टर्स तो पहले ही इस महिला के जिन्दा नहीं बचपाने के संकेत दे चुके थे जिसमें वो एक पीडित पेशन को ठीक नहीं कर सकता आखरी बार वो ठक हार कर महिला के पास बैठ किया और बताने लगा कि कैसे उस महिला का कांटो के जीवन में एक बड़ा रोल है वो आज जो भी है उसी की वजह से है कांटो ने बताया कि कैसे उस महिला द्वारा दिये गए खाने ने कांटो की जिन्दगी बदल दी थी इतना कहकर कांटो रूम छोडने ही वाला था कि उसने देखा उस महिला ने अपनी उंगली को हिलाया कई अफ़त बात ऐसा संकेट मिला था जिससे ही उमीद जाकी कि वो महिला ठीक हो सकती है ये संकेट साफ बता रहा था कि वो महिला भी भी पूरे मन से जीना जाती है और वो हार मानने वाली नहीं है डॉक्टर कांटो उठकर कमरे से बाहर इस मुस्कान के साथ चला गया कि वो उस महिला को बचा सकता है ऐसे ही एक सबता और बीद गया तब हॉस्पिटल के एक हेड डॉक्टर ने कांटो से कहा कि अब वो ये सब मशीन्स हटा दे जो उस महिला से लगी है अब उस महिला को बचाया नहीं जा सकता उसके जीवित रहने की संभावना एक प्रतिशत से भी कम है साथ ही उस महिला का यहां रहना हॉस्पिटल के लिए भी एक बहुत बड़ा खर्चा है डॉक्टर कांटो बहुत उदास हुए और उसने हेड डॉक्टर से ऐसा कुछ भी नहीं करने ही विंती की और आपने हेड डॉक्टर से एक आखरी चांस मांगा और गहा कि अब कुछ ही दिनों में वो उस महिला को होश मिला देगा अलागि डॉक्टर कांटो खुद भी ये नहीं जानता था कि ये सब कैसे होगा लेकिन हाँ कांटो चाहता था कि उस महिला की मदद करने का उसे कुछ और समय जरूर मिले हेड डॉक्टर ने कांटो को एक आखरी मौका दे दिया अचानक कुछ ही घंटो बाद एक चमतकार हुआ एक लंबी लड़ाई के बाद डॉक्टर कांटो उस महिला का इलाज करने में सफल रहे दो सब्ताह के भीतर महिला पूरी तरह से ठीक भी हो गई अब बारी उस बिल की थी जो महिला को उसके ट्रीटमेंट के बदले में देना था इस बिल के बारे में वो महिला भी काफे चिंते थे इतने लंबे दिनों तक ट्रीटमेंट के बाद ये बिल बहुत अधिक होने वाला था लेगन इससे पहले कि वो बिल उस महिला तक जाता डॉक्टर कांटो ने इसे देखा इस बिल का अमाउंट बहुत ही स्यादा था तब डॉक्टर कांटो ने इस बिल पर कुछ लिखा और फिर एक नर्स को ये बिल उस महिला को देने को कहा उस महिला ने जैसे ही ये बिल देखा तो वो शौक रह गई उसका सारा बिल माफ कर दिया गया था और बिल के नीजे लिखा था ये उस दूद और बर्गर का भुकतान है जो उसने कांटों की मदद करते समय दिया था जिसने उसकी पूरी जिन्दगी बदल दी थी थोड़ी ही देर में वो महिला सब को जान गई और हैरान रह गई जिस डॉक्टर ने उसकी जान बचाई थी वो और कोई नहीं बलकि वही था जिसने उसके दरवाजे पर दस्तक दी थी महिला का मन भराया और उसकी आँखों से आंसु जलकने लगे दोस्तों ये बात थोड़ी अजीब लग सकती है लेकिन उसी महिला की वज़ा से कांटो अपने जीवन को बदल पाया था और वो कांटों से डॉक्टर कांटो बना था अगर वो महिला कांटो की उपर दया नहीं दिखाती है तो शायद आज वो डॉक्टर नहीं बन पाता और वो महिला भी शायद जिन्दा ना होती तो दोस्तों कहानी हमें यही सिखाती है कि हमें जरूरत मंद लोगों की हमेशा मदद करनी चाहिए छोटे से छोटा इंसान भी हमारे कप कामा आ जाए यह कोई नहीं जानता तो आपको इस स्टोरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें आज के लिए फिलहाल इतना ही धन्यवाद